जीव के क्या तपस्या होनी चाहिए भगवान ने जीव दी है इसका हम धुरुप्यों कर सकते हैं सुदुप्यों कर सकते हैं उधारन दिया जाता है शास्तों में मेंड़ जो है क्यां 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 करके साम को सूचना दे देता है क्या कि मैं इस थान में हूँ और साम फिर मेंड़ को जाकर चांट देता है तो जीव जो है इसका हमें उप्योग करना चाहिए भवववदी साथ भानी के साथ भागवान सब्सक्राइब क्या है जीव की तपरस्या सचे भानी की तपरस्या सत्यम बोलो सच बोलो आजकर समाज में ऐसी स्थिती है कि सच का अर्थियम नहीं जानते सच बाद है आप आज कोड में लीगल स्टैंप पेवर में एग्रीमेंट साइन करते हो और कल पहुंच जाते हो के चैरी तो जीव के द्वारा हमें सच बोलना चाहिए खास करके जो की अध्यात्मिक जीवन को स्विकार करना चाते हैं उन्हें ये भूलना नहीं चाहिए कि सत्यता भाद्धरम के एक लक्षन है धरम के चार मुख्या लक्षन है जिनमें एक है सत्यता तो वानी की एक तपसे ये है कि आप सच बोलो जूट नहीं हम जूट क्यों बोलते हैं काम निकालने के लिए सच बात है हम सो दें जूट बोलकर काम निकल जाया चैर जो अध्यात्मिक जीवन में जो प्रवेश करते हैं उनका सिधान्त होना चाहिए सत्यता सचाई तो सचा आई आरम कैसे होती है ये आरम होती है सबसे पहले आप भगवान की सिक्षा को बिना बद्रे स्विकार कीजेगा ये नहीं कि भगवान की सिक्षा को लेकर आप अपने भावों को साथ जोड़ दो ये भगवान की सिक्षा को प्योग करो अपने विचानों को प्रकट करने के जैसे कि अनेक व्यक्तियों ने गीता का अनुवाद किया है पर अगर आप इन अनुवादों को पड़ो तो क्या देखते हो कि अनुवादत ने अपने भावों को विचारों को प्रकट किया है भगवान के विचारों को नहीं बुलाते तो यहां भगवत गीता पर विचार अंदर हम पढ़ते हैं क्या अपने अलग-अलग व्यक्तियों के अपने अपने विचार एक व्यक्ति ने अनुवात करते हो ये लिखा है कि कृष्णा नाम तो कोई व्यक्ति ही नहीं है तो भगवान कह रहे हैं कि वानी की एक तपच्य ये है कि तो हमेशा सत्य, सच बोलो तो ये सचाई आरम होती है पहले भगवान की वानी को बेकुश सत्य रूप में स्विकार करते फिर भगवान का जो उपदेश है वो भी बेकुश सत्य रूप सही सुनाओ ये रही कि प्रजा को आकर्षित करने के लिए आप इस उपदेश को इतना सरल बना दो कि जो असली उपदेश है उसका लाव ही कोई नहीं उठा सके जैसे कि जब हमारे गुरु महाच भी अमेरिका गए थे कई उन्होंने उन्हें कहा कि स्वाने जी आप ये उपदेश आपके उपदेश को कोई नहीं मानेगा समाज के लोग अमेरिकन लोग इस उपदेश को नहीं मानेंगे तो प्राफ़ा जी ने पर वोही सच्चे संदेश का अगे प्रचार किया पर आगे सच्चाई का क्यार कि एक दूसरे के वईवार के साथ भी आप सत्य बोलो यह लिए की काम निकालने के लिए जूट बोलो तो वानी वानी की एक तपस्या है सच बोलना फिर आगे भगवान कहते है प्रियर वैसे शर्ट बोलो जो प्रियर हो अभी इसका ख्यार आप कहोगे कि हमें तो भागवान का उपदेश नहीं सुनना तो हम भागवान काई स्थितियों में जब भागवान का उपदेश सुनाते हो तो कईयों को तो अच्छा नहीं लगता जो भग्त हैं भग्ती भावदा के हैं वो तो UTSाहित होकर सुनते हैं पर कईयों को अच्छा नहीं लगता है तो भभगवान किह रहे हैं वानी की तपस्या है एक दर सत्य बोलो आगे प्रियर प्रियर शब्लब सुनाओ तो मतलब ये है कि भगवान की उप्धेश को ही सुनाओ पर प्रियर रूप से सुनाओ ये नहीं कि लोगों को खुश करने के लिए आप कोई ओर युक्दे इस सुना दो जैसे कि आज लोग क्या सुनना चाहते हैं ये ही सुनना चाहते हैं कि वो जब कर रहे हैं ठीक है सब्सक्राइब कोई रख्ती ये नहीं सुनना चाहता कि मैं गल्द कर रहा हूँ तो आप कहोगे ये भगवान कह रहे हैं वाने की तपरस्या ये है कि फ्रिये शब बोलो तो उसका अर्थ है कि हमें वोई बोलना चाहिए जो कि लोग सुनना चाहते हैं नहीं बोलना है सच पर उसी सच को प्रियर रूप से आप बोलो जैसे भगवतम में एक श्लोक है श्वावे द्वरा होसा ठरे समसुसा पुरुशा पशू नायतकता परोपदे पितो जातु नामा गदगर जाहा तो ये भगवतम के दूसरे सकंद का एक स्लोक है जिसमें भगवान कह रहे हैं बने इस पर्ष्टुफ से कि जो भौतिक वादी हैं उनके थुलना की करें ये पर्ष्यों के समाद चार पकार के पर्ष्यों के समाद किसके साथ स्वावे बड़ा होसा करें गदे के साथ और कुते के साथ सुवर के साथ और उनके साथ क्या आप को होगे ये बड़ी अजीबात है ये चार पकार के पर्ष्यों से क्यों तुलना की गई है तो भगवतम इसकी व्याख्या करते हुए भगवतम में बताया गया है कि जब भगवतम व्याख्या के वर भगवतम कारिया में ही रूची लेता है तो उसके जीवन की तुलना की गई है ये चार पकार के पर्ष्यों के समाई जैसे कि हम भववतम परिश्रम करते हैं उन सुविधाओं को प्राप्त करने के लिए जिनके द्वारा इंदियत्रिकी प्राप्त हो तो इस पकार की व्यक्ति की तुलना की गई है जदे के समाई जदा जो है भवत बूज़ा उठाता है किस लिए थोड़े से घास के लिए बस तुछी पकार हम इतना बूज़ा उठाते हैं किस लिए भूज़ा उठाओ पड़ा जहांत में उदेशा को नहीं भूलो फिर तुलना की गई है उउठ के साथ उठ क्या करता है वो कांटे को चबाता है जब उठ कांटे को चबाता है तो जीव से खून निकलता है पर वो मुल्क उठ क्या सोचता है क्या सोचता है गांटे में ठेस्ट है कांटा बहुत मीठा है तो गांटे को चबाते जाता है यह नहीं समझ पाता कि यह जो ठेस्ट है जो रूची आ रही है यह उसके खून से आ रही है तो उसी पकार आज बहुत एक समाज में सारे विश्व में यही भोग विलाती तादी में लोग इतनी रूची लेते हैं भूल जाते हैं कि यह जो उनका खून है किस पकार से जीवन बरबाद हो रहा है उसी पकार सुवर के समाज सुवर के किसा ठूलना की गए है क्योंकि इसी भोग विलात कर लेता है चाहे माता हो बहन हो बेटी हो तो उसी वो ही है सवाज के लिए आख ठीती बिना भेर भाव के खाना बिना भेर भाव के समंद साफित करना और फिर चुलना की गई है कुटे के समाज कुटा एक स्थान से दूसरे स्थान में जाता है यह खोजन खाने के लिए कुछ मिल जाए तो इस फ्रकार भौधी व्यक्ति भी एक स्थान से दूसरे स्थान पतक पे रहता है इसी भावना के साथ कुछ कुछ प्राप्फ़ एक भागवत में कहा गया है भगवत में है भागवान की वानी ये जो देश ये जो श्लोक सनाया है ये तो बाइवकाद के द्वारा दिया ज़ा है व्यासिद्य्म जी की रचना है तो लग्वाद के अज़ि की भास रहा है हुआन। पर नहुत हैं तो कहने कर दो है हुआ यह रहा है नह manufactured नहीं कि अगर खुश करना है तो और वह सब सुना दो जो कि बुंह सुना चाहें एक उधारन हमारे गुरुजी देटे थे एक समय एक व्यक्षी को फांसी की सजा दी गई तो फांसी की सजा जब दी जाती है तो उस यक्षी से पूछा जाता कि क्या है तुमारी आख्री इच्छा तो इसने कहा क्या मेरी माता को लाओ और जा माता को अपोट में लेके आए तो भूद पांस पुलाया जैसे वो पांस में आई तो इस व्यक्षी में अपनी मुव से मां के कानों को खाड़ा उसने कहा कि तुमारे इन कानों के कारण आज मुझे फांसी लग रही है क्यों जब भी मैंने ड़्स काम किया आजने कभी आज मुझे रोका नहीं यह कहा तुम ठीक कर देओ बेर जब वो छोटा था चोटी चूरी करकर आता घट और मां कहती थी ठीक है सब चूरी कर रहे तुम भी कर दो उसमें क्या तो आस्ते आस्ते उसकी दो शुराप्रात बढ़ते गए पर मांने कभी रोका नहीं तूसलिए तो अस्ते अस्ते यह ज्यादा प्रात कर से गया फिर खून कर से और फिर इसको फांती लगा तो कहने का अर्थ है कि एस तरफ से भागवान के थे सचे बोलो और प्रियर शब बोलो तो इसका अर्थ है कि प्रियर शब बोलो पर शब सचे बोलो और प्रियर रुप से बोलो यह आर्ट है इसका यह नहीं कि लोगों को खुश कहना के लिए जो भी सुना जो लोग सुना चाहें वो आप सुनाना शुरू कर दो नहीं तो सक्चे शद बोलो और प्रिय शद बोलो यह है जीप की जीप की तपासिया